अगर आपको gamezy एप्लीकेशन के अंदर खुद का KYC करना है और आपको मालूम नहीं है कि आप किस तरह से gamezy एप्लीकेशन के अंदर KYC को कर सकते हो, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। मैं आपको इस वीडियो के अंदर बिल्कुल डिटेल में समझा दूंगा। और आपको मालूम नहीं है आप gamezy एप्लीकेशन के अंदर खुद का फैंटेसी टीम को किस तरह से बना सकते हो, किस तरह से अपनी टीम को बनाने के बाद उसे किसी कॉन्टेस्ट के अंदर कैसे ज्वाइन करवा सकते हो। कुछ टाइम पहले इन सारे टॉपिक के ऊपर मैं डिटेल में पहले दो वीडियो को बना के अपने चैनल के ऊपर डाल के रखा है। उन वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे और आई बटन पे दे दूंगा, आप चाहो तो उन वीडियो को देख सकते हो। तो gamezy एप्लीकेशन के अंदर KYC करने के लिए आपको यहाँ पे जो करना है, आपको यहाँ पे आपके चैनल की जो लोगो दिखाई दे रहा है आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पे इस तरह से कुछ ऑप्शन ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे जो करना है, सबसे पहले जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है my wallet, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पे इस तरह से कुछ ऑप्शन आ जाएगा। आपको यहाँ पे दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है विड्रॉल, आपको इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो इस बार आपके पास यहाँ पे इस तरह से एक पेज खुल के आएगा। आप यहाँ पे बीच में एक ऑप्शन देख पा रहे हो अपडेट your KYC, आपको सिंपल सा इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेना है। आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो पेज आपके पास थोड़ा सा लोड होगा और आपके पास यहाँ पे इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे जो करना है, सबसे पहले आपके पैन कार्ड की एक फ़ोटो को क्लिक करना है। आपकी पैन कार्ड की फ़ोटो एकदम बिल्कुल साफ होना चाहिए। उस फोटो के अंदर आपकी पैन कार्ड की जो नंबर है वो क्लियरली दिखना चाहिए। उसके अंदर आपकी जो नाम है वो क्लियरली दिखना चाहिए, एकदम से क्लियर फोटो होना चाहिए। इस तरह का आपकी एक पैन कार्ड की फ़ोटो को क्लिक करके चूज़ फाइल के ऊपर क्लिक करके आपको यहाँ पे अपलोड कर लेना है। अपलोड करने के बाद दूसरा जो ऑप्शन है, यहाँ पे आपको आपकी जो पैन कार्ड की नंबर है उसे यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद पैन कार्ड के अंदर जो नाम है उस नाम को यहाँ पे सेम टू सेम टाइप करना है। उसके बाद आपकी पैन कार्ड के अंदर आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है उसे आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। बस आपको एक कर लेना है। एक करते ही नीचे की तरफ जो सबमिट का बटन है वो यहाँ पे इनेबल हो जाता है। आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हो तो आपके पास से आपकी KYC की जो रिक्वेस्ट है वो gamezy एप्लीकेशन के अंदर चला जाता है और 48 आवर के अंदर आपकी gamezy एप्लीकेशन के अंदर जो KYC है वो वेरीफाई हो जाता है। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से आप अपनी पैन कार्ड की मदद से gamezy एप्लीकेशन के अंदर अपनी खुद की KYC को कर सकते हो। और आप KYC किए बगैर gamezy एप्लीकेशन के अंदर से पैसों को कैसे विड्रॉल कर सकते हो अपनी पेटीएम या फिर बैंक अकाउंट के अंदर, ये जानना चाहते हो तो उस टॉपिक के ऊपर भी मैं पहले से एक वीडियो बना के अपने चैनल के ऊपर डाल के रखा है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे, आई बटन पे और इस वीडियो की लास्ट पे पिन कर दूंगा, आप चाहो तो उस वीडियो को भी देख सकते हो। और gamezy एप्लीकेशन को लेकर ऐसा कोई भी सवाल है जो आपकी मन में है वो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स से कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं बहुत जल्द कोशिश करूंगा आपकी टॉपिक के ऊपर एक डिटेल में वीडियो बनाने का। और आगे चल के ऐसे और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर आप नए नए वीडियो को देखना चाहते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे इससे भी बढ़िया के इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।